दोस्तों, मैं अल्पना सरोज, स्वागत है आप सभी का swadisht bhojan में। दोस्तों, आज हम बनाएँगे सहजन के पत्ते की सब्जी। तो दोस्तों, हम क्या करेंगे कि सहजन के पत्ते नरम नरम तोड़ लेंगे। पत्ते इसलिए नरम तोड़ेंगे दोस्तों क्योंकि नरम पत्ते की सब्जी कड़वी नहीं लगती, थोड़ा जो कड़क पत्ते होंगे उसकी सब्जी कड़वी लगेगी। तो बनाने भर के लिए दोस्तों यहाँ पे मैं तोड़ ली हूँ सहजन के पत्ते। तो अब क्या करेंगे, इसको हम नेच लेंगे या आप कह लीजिए इसके पत्ते को हम निकाल लेंगे। तो एक एक करके सारे पत्ते डंडे से अलग कर लेंगे। दोस्तों, अभी तक चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे दिए हुए लाल रंग के बटन को सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल में बेल की घंटी है उसको बजाना आप ना भूलिएगा। तो ये देखिए दोस्तों, इसी तरह से इसको हमें नेरना है, नहीं तो क्या वो डंडी रहती है तो ज़्यादा तीता लगता है। तो ऐसे एक एक करके हम सब निकाल लेंगे। दोस्तों, एक बात और है कि मैंने सहजन की भी सब्जी बनाई हूँ, अगर आपने नहीं देखे हैं तो ऊपर दिए हुए आई बटन पर क्लिक करके आप वो वीडियो देख सकते हैं। तो इसमें हम पानी डाल के इसको धो लेंगे दोस्तों, जिसमें कि इसमें जो भी धूल मिट्टी होगा वो सब बाहर हो जाएगा। इसको अच्छे से हम इस तरह से रगड़ के धोएंगे। तो दोस्तों, आप देख सकते हो पानी कितना गंदा निकला है। अब इसको हम क्या करेंगे, सारे पानी इसका निचोड़ देंगे और इसको हम रखेंगे एक अलग थाली में। तो इसको बनाने के लिए दोस्तों चलते हैं कढ़ाई की तरफ। कढ़ाई में डालेंगे सरसों का तेल। तड़के में दोस्तों हमारे पास यहाँ पे अदरक है, थोड़ा सा लहसुन है, हरी मिर्च है, उसके बाद दोस्तों सूखी लाल मिर्च है, एक प्याज को मैंने इस तरह से कट कर लिया है। तो सबसे पहले कढ़ाई में डालेंगे एक चम्मच जीरा, सूखी लाल मिर्च तोड़ के डाल देंगे। उसके बाद दोस्तों इस लहसुन डाल देंगे, प्याज को, अदरक, इन सबको हम अच्छे से भूनेंगे। दोस्तों, अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए और ये रेसिपी को अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलिएगा। तो तड़का अच्छे से हमारा भुन गया दोस्तों। अब इसमें हरी मिर्च डाल देंगे, उसके बाद हम पत्ते को डालेंगे। अब इसको हमें डालने के बाद इसको अच्छे से हम डुला देंगे। गैस की आंच मीडियम करके इसको बनाएंगे, जैसे कि पक भी जाएगा और अच्छे से लाल भी हो। दोस्तों, मिर्ची थोड़ा इसलिए ज़्यादा डालेंगे क्योंकि जो कड़वा होगा थोड़ा सा तीखापन कड़वे को मार देगा, मतलब ख़त्म कर देगा हल्का सा। ढक देंगे दो मिनट के लिए। दो मिनट हो गया दोस्तों। तो सब्जी अच्छे से पक रही है। इसमें डाल देंगे आधा चम्मच नमक या स्वादानुसार। इसको भी अच्छे से मिला देंगे। डुलाने के बाद दोस्तों अब हम क्या करेंगे, फिर से ढक देंगे दो मिनट के लिए। दो मिनट हो गए दोस्तों, फिर से खोलेंगे। तो ये रहा दोस्तों, आप देख सकते हो सहजन की पत्ती बनके हमारी तैयार हो गई है। आप इसको दोस्तों दाल चावल रोटी के साथ खा सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है खाने में। तो अब इसको हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो दोस्तों आप भी ऐसी सब्जी बनाइए, खाइए और दोस्तों मुझे कमेंट में बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।